Hello friends, welcome to my YouTube channel. चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, दिए गए प्रश्न का सही वेन आरेख बताइए। वेन डायग्राम बनाना स्तनधारी पशु और जिराफ का। तो इसका वेन डायग्राम कैसे बनेगा, देखिए क्या जिराफ स्तनधारी है? हाँ। क्या जिराफ पशु है? हाँ। क्या क्या स्तनधारी पशु हो सकते हैं? हाँ। स्तनधारी जिराफ हो सकता है? हाँ। तो इसका वेन डायग्राम कैसे बनेगा, देखिए हम क्या करेंगे, पहले बना लेंगे पशु। इसके अंदर क्या आएगा, इसके अंदर आएगा जिराफ। जिराफ के अंदर क्या आ जाएगा, स्तनधारी। मतलब क्या कहने का मतलब क्या है कि जिराफ मतलब यहाँ पास सभी पशु जिराफ हैं और सभी जिराफ स्तनधारी होंगे। तो इसका वेन डायग्राम कैसे बनेगा, ऐसे बनेगा। ऐसा किस ऑप्शन में, option number A, option number A हमारा राइट आंसर हो जाएगा। इतना समझ में आया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन अब क्या है, अगला क्वेश्चन है दिए गए प्रश्न का, सॉरी दिए गए प्रश्न में से संबंधित संख्या को चुनिए। संबंधित संख्या बताना। 305 का संबंध जिस प्रकार 6 से उसी प्रकार बताना 147 का संबंध किससे होगा। देखिए 305 का संबंध 6 से कैसे है, हम क्या करेंगे, अगर हम देखेंगे 305 है, 305 है यहाँ पास 6 है, तो अगर हम 305 में यहाँ पास 299 माइनस कर दें तो हमें 6 मिल जाएगा। पर यहाँ पास अगर हम देखेंगे 299 माइनस करने जाएंगे तो ये 147 में 299 माइनस करेंगे तो यहाँ पास कोई संख्या ही नहीं है, तो हमें तो ये लॉजिक हमारा काम नहीं करेगा। अब अगर हम ध्यान से देखेंगे तो हम क्या कर सकते हैं, 305 को क्या करें कि यहाँ पास 6 आ जाए। अगर हम देखेंगे 305 किन डिजिट से मिलकर बना है, जब ऐसे क्वेश्चन सॉल्व बना हो और छोटी संख्या हो बहुत बड़ी संख्या हो तो हम ऐसे भी देख सकते हैं या स्क्वायर करके देख सकते हैं। तो अगर हम देखेंगे छः का स्क्वायर करेंगे, छः का क्यूब करेंगे तो छः का क्यूब कितना होता है, 216। यहाँ पास हमें कितना चाहिए, 305 चाहिए। अगर इसका हम क्यूब कर देंगे या 4 पावर कर देंगे तब भी हमें 305 नहीं मिलेगा। तो हम दूसरा लॉजिक सोचेंगे तो क्या करेंगे, यहाँ पास हम देखिए अगर हम देखेंगे 305 किन डिजिट से मिलकर बना है, हम इसको देखेंगे 3 0 और 5 से मिलकर बना है। तो अगर हम ध्यान से देखेंगे, अगर हम यहाँ पास, तो अगर हम यहाँ पास ध्यान से देखें कि यह तीस, तीस और 5 के रूप में इसको देख लें, 30 और 5 के रूप में इसको अगर हम देख लें, 30 और 5 के दो डिजिट बना ली इसको, तो हम क्या करेंगे 30 और 5 के रूप में देखेंगे। अगर हम 30 में 5 का भाग कर दे तो हमें क्या मिल जाएगा, छः पंचे तीस नहीं होता है, तो हमें यहाँ पास 6 मिल गया। तो यही लॉजिक क्या इसमें काम कर रहा है, देखते हैं। 14 और 7 के रूप में दो डिजिट में देखेंगे इसको तो क्या करेंगे, 14 में 7 का भाग कर देंगे तो हमें कितने मिल जाएगा, 2। यहाँ पास की वैल्यू क्या हो जाएगी, 2। 2 देखेंगे किसी ऑप्शन में है क्या, हाँ ऑप्शन में है, option number D, option number D हमारा राइट आंसर हो जाएगा। इतना समझ में आया होगा क्या किए हैं, देखिए एक बार फिर से बता रहा हूँ। इसको 305 को क्या समझे हैं, दो डिजिट में हम कन्वर्ट किए हैं, हमें यहाँ पास 6 लाना है किसी भी तरीके से, और इसमें भी वही लॉजिक फॉलो हो वैसे। तो हम क्या किए हैं, 30 और 5 के रूप में दो डिजिट बना लिए हैं, इसको दो डिजिट में हम देख रहे हैं इसको। तो क्या किए हैं, इस, इस 30 को इस 5 से भाग कर दिए तो कितना है, 6 बार में कटा है, तो यही 6 यहाँ पास लिखा है। तो सेम यही लॉजिक इसमें लगाए हैं। तो क्या किया, 14 और 7 के रूप में इसको बांटे हैं दो डिजिट में, तो 14 और 7 का भाग करेंगे, 14 में 7 का भाग करेंगे कितना मिला हमें, 2। 2 यहाँ पास की वैल्यू हो गई। यह इतना समझ में आया होगा, हमारा आंसर भी 2 मिल गया हमको, तो हमारा आंसर ऑप्शन नंबर डी मिला, answer option number D right हो जाएगा। इतना समझ में आया, इतना समझ में आया हो तो आगे बढ़े। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करें, दिए गए प्रश्न में से संबंधित संख्या चुनिए, ये भी है नंबर एनालॉजी क्वेश्चन। देखिए बयासी का संबंध जिस प्रकार पैंसठ से उसी प्रकार बताना है छब्बीस का संबंध किससे होगा। देखिए बयासी का संबंध पैंसठ से कैसे है, देखिए ध्यान से देखेंगे क्वेश्चन को, अगर ध्यान से आप क्वेश्चन को देखेंगे आपका वैसे ही आपको लॉजिक कोई ना कोई फाइंड कर लेंगे, क्योंकि क्वेश्चन को अगर ध्यान से देखते हैं तो हमें कॉन्सेप्ट क्लियर होने लगता है। आप कॉन्सेप्ट समझा करिए, क्वेश्चन को सॉल्व कैसे किया जा रहा है, लॉजिक क्या लग रहा है। देखिए क्या करेंगे, यहाँ पास बयासी का संबंध पैंसठ से कैसे है, यहाँ पास अगर हम बयासी में कितना कम कर दें कि यहाँ पास पैंसठ आ जाए, तो ऐसे तो हम सोच सकते हैं, मगर यहाँ पास फिर वही लॉजिक काम नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पास देखेंगे अगर हम, ये नौ के स्क्वायर के करीब है, ये आठ के स्क्वायर के करीब है, ये पाँच के स्क्वायर के करीब है, तो हम क्या ये लॉजिक सेट कर सकते हैं? देखते हैं सेट करके क्या है ये नौ का स्क्वायर करके, मतलब नौ नौ ये इक्यासी माइनस एक कर दे तो हमें क्या एक, एक यहाँ पास बयासी, सॉरी एक प्लस कर दे तो हमें बयासी मिल जाएगा। मतलब नौ का स्क्वायर कितना होगा, नौ का स्क्वायर होगा नौ नौ ये इक्यासी प्लस एक कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा बयासी। तो यहाँ पास अब देखेंगे नौ का स्क्वायर प्लस वन, तो यहाँ पास क्या है चार चौको सोलह, मतलब सॉरी आठ अठारह चौंसठ, मतलब चौंसठ है, चौंसठ है प्लस एक करेंगे तो हमें क्या मिलेगा पैंसठ, मतलब आठ का स्क्वायर प्लस वन है। यहाँ पास नौ का स्क्वायर प्लस वन, फिर यहाँ पास आठ का स्क्वायर प्लस वन, क्या है नौ है फिर आठ है, मतलब एक कम हुआ है। तो इसी प्रकार हम इसमें लगाएंगे यही लॉजिक, मतलब ये किसके स्क्वायर करीब है, पाँच के स्क्वायर करीब है, तो पाँच के स्क्वायर प्लस वन, पाँच के स्क्वायर कितना होगा पच्चीस, पच्चीस प्लस एक करेंगे तो क्या मिल जाएगा हमें छब्बीस। तो अगली बार क्या होगा चार का स्क्वायर प्लस वन, चार का स्क्वायर कितना होगा चार चौको सोलह प्लस वन करेंगे तो कितना मिल जाएगा हमें यहाँ पास सत्रह मिल जाएगा। इतना समझ में आया होगा। यहाँ पास की वैल्यू क्या है सत्रह, सत्रह किस option, option number D, option number D हमारा राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पास फिर से बता रहा हूँ, ये नौ का स्क्वायर प्लस वन है तो बयासी है, ये कितना है आठ का स्क्वायर प्लस वन है, तो यहाँ पास ध्यान से देखेंगे नौ के बाद क्या है आठ, आठ है, तो यहाँ पास क्या करेंगे अब हम, यहाँ पास पाँच के स्क्वायर करीब है तो पाँच के स्क्वायर प्लस वन किया तो हमें क्या मिला छब्बीस। तो अगली बार क्या होगा चार का square plus one plus one कितना मिल जाएगा हमें सत्रह, क्योंकि यहाँ पास एक कम हो गया है, मतलब एक माइनस हुआ है, मतलब घटते क्रम में संख्या आई, तो इसमें भी पाँच के बाद चार आएगा, तो यहाँ पास की वैल्यू क्या मिली हमें सत्रह। सत्रह देखेंगे किस ऑप्शन है, option number D, option number D हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन आपको समझ में आया। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, दी गई श्रृंखला में अगली संख्या क्या होगी, संख्या बतानी, नौ दो उन्नीस उनतालीस, यहाँ पास क्वेश्चन मार्क है, तो हमें बताना है कौन सी संख्या आएगी। देखिए ध्यान से देखेंगे, यहाँ पास नौ के बाद क्या है दो है, दो के बाद क्या उन्नीस है, उन्नीस के बाद क्या उनतालीस है। तो अगर हम ध्यान से देखेंगे, सॉरी यहाँ पास लगता है टाइपिंग मिस्टेक हुई है, यहाँ पास दो पहले आना चाहिए फिर नौ आना चाहिए। देख लेते हैं ऐसे भी सॉल्व करके। नौ और दो का अगर हम गुणा कर दे, देखिए नौ और दो का गुणा कर दे तो नौ दूनी अठारह होगा और प्लस एक कर दें इसमें तो हमें क्या मिल जाएगा उन्नीस। इसी प्रकार हम देखेंगे उन्नीस में दो का गुणा कर दे तो हमें कितना मिल जाएगा उन्नीस दूनी अड़तीस, उन्नीस दूनी अड़तीस मिल जाएगा, उन्नीस दूनी अड़तीस, अड़तीस में प्लस एक कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा उनतालीस। देखिए यहाँ पास क्या मिल रहा है, अगर यहाँ पास देखिए यहाँ पास थोड़ा सा लगता है मिस्टेक किया गया है, क्या है यह दो पहले होना चाहिए, दो में हम दो में हम दो का गुणा कर देते हैं तो कितना मिल रहा है, दो दूनी चार, नहीं चार का गुणा करते हैं। यहाँ पास ऐसे ही देख लेते हैं इस क्वेश्चन को क्या है, नौ में दो का गुणा किए तो हमें कितना मिला है, नौ दूनी अठारह, अठारह में एक प्लस कर दिए तो हमें कितना मिल गया उन्नीस, उन्नीस में हम उन्नीस में दो का गुणा किया तो हमें क्या मिल गया, खुद से दो का गुणा करना है, ये वाला दो नहीं है, उन्नीस में हम दो का गुणा करें, इन दोनों संख्याओं का गुणा किया तो हमें कितना मिला उन्नीस, उन्नीस में हम फिर दो से गुणा कर रहे हैं तो हमें कितना मिल रहा है। ये क्वेश्चन है कुछ डिफिकल्ट नहीं लग रहा। नौ दूनी अठारह प्लस एक उन्नीस और उन्नीस दूनी अड़तीस प्लस एक उनतालीस, तो उनतालीस दूनी तो उन्नीस अड़तीस का ना गुणा हो जाएगी। हम्म।